सुप्रीमो लालू यादव की बेटी और राज्यसभा सांसद मीसा भारती के एक बयान ने बिहार की सियासत गरमा दी है। मीसा भारती ने कहा कि अगर जनता का आशीर्वाद मिला और हमारी सरकार आई तो पीएम मोदी समेत BJP के कई नेता जेल में होंगे।
इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने इंडिया गठबंधन पर मुस्लिम तुष्टिकरण के आरोप लगाए थे। इस पर उन्होंने कहा कि जो इंडिया गठबंधन है वो तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुष्टिकरण दिख रहा है। आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, क्यों नहीं परिवारवाद पर बोलते हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड पर जवाब क्यों नहीं देते। उन्होंने आगे कहा कि वो पीएम जब भी आते हैं तो हमेशा से परिवार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हैं, लेकिन जानते हैं वो क्या कि इलेक्टोरल बॉन्ड कितना बड़ा भ्रष्टाचार है।
जो इंडिया गठबंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है, उसमें उनको तुष्टिकरण दिख रहा है। किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे हैं, हम एम एस पी लागू करने की बात कर रहे हैं, इनको तुष्टिकरण नजर आ रहा है। आज बेटे के लिए वोट मांगने गए थे, काहे नहीं परिवारवाद पे बोले? मुंह बंद हो गया प्रधानमंत्री जी का। इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पे कौन जवाब देगा? जब आते हैं वो हमारे परिवार पे आरोप लगाते हैं भ्रष्टाचार का। जानते हैं कितना बड़ा भ्रष्टाचार है। अगर देश की जनता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गठबंधन को, प्रधानमंत्री से लेकर के जितने भी भाजपा नेता हैं जेल के अंदर बंद होंगे।